हेलो स्टूडेंट, आज हम एक एक विधि के बारे में जो है देखने वाले हैं। मैं हूं परमानंद पटेल, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल PN PATEL CLASSES पर। आज के वीडियो को जो है आप लगातार ध्यान से देखिए, ज़्यादा समय नहीं लगेगा, मुश्किल से पाँच मिनट में आपका एक एक विधि से संबंधित जो है बेसिक एकदम क्लियर हो जाएगा और आपको दोबारा जो है इसके लिए सोचना नहीं पड़ेगा कि एक एक विधि में जो है हम प्रश्नों को कैसा हल करते हैं। यहाँ एक क्वेश्चन लिखे हैं, तीन कापियों की कीमत सोलह दशमलव पाँच शून्य रुपए यानी कि सोलह रुपए और पचास पैसे है, तो सात कापियों की कीमत ज्ञात कीजिए। प्रश्न को हल करने के पहले इसके बेसिक चीज को समझते हैं। यहाँ पर जो लिखा गया है एक एक, ये एक एक का मतलब क्या होता है? एक एक का मतलब है सीधा सीधा एक, यानी कि हम एक के बारे में जो है पहले ज्ञात करेंगे, मतलब एक राशि का जो है हम पहले निकाल लेंगे, उसके बाद जितना चाहे उतने का हम निकाल सकते हैं। इसके लिए एक मैं एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूं। मान लो आपको एक स्टेटमेंट दिया गया है, बारह पेन का मूल्य साठ रुपए है। ये आपका एक स्टेटमेंट हुआ, एक कथन हो गया कि अगर आप बारह पेन जो है खरीदते हैं तो उसके लिए आपको साठ रुपए देने पड़ते हैं। अब यहां पर प्रश्न ये आता है, इसमें आपका केवल दो टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। पहला क्वेश्चन क्या बनेगा? पहला क्वेश्चन तो ये बन जाएगा कि बारह पेन का मूल्य हमको पता है, हम चाहते हैं पांच पेन का मूल्य कितना होगा। या फिर सेकंड क्वेश्चन ये बन सकता है कि बीस रुपए में कितना पेन मिलेगा। ये दो ही टाइप के क्वेश्चन बनने वाले हैं। दो ही टाइप के मतलब केवल पांच पेन नहीं, पेन की संख्या पे आधारित प्रश्न बनेगा। दो पेन चाहिए, पांच पेन चाहिए, दस पेन चाहिए, पचास पेन चाहिए, मतलब कितना पेन चाहिए उसके हिसाब से आपको मूल्य ज्ञात करना पड़ेगा। और दूसरा, कितने रुपए में जो है पेन कितना मिलेगा। ये दो ही टाइप के क्वेश्चन बनेंगे इस स्टेटमेंट के आधार पे। तो यहां पर आपको समझना यह है, एक एक मतलब होता क्या है, एक। यदि आपको ये पांच पेन का मूल्य ज्ञात करना है तो सबसे पहले आपको एक पेन का मूल्य ज्ञात करना पड़ेगा। एक पेन का ज्ञात हो गया, उसके बाद पांच पेन का ज्ञात कर लो, दस पेन का ज्ञात कर लो, पचास पेन का ज्ञात कर लो, कोई दिक्कत आने वाला नहीं है। तो यहां पे जो है दो चीज दिया है, एक तो पेन और दूसरा दिया गया है रुपए। अगर आपको पेन के लिए ज्ञात करना है तो पेन की संख्या से भाग दे दीजिए। जैसे यहां पर एक राशि क्या है आपका साठ और एक यहां पर क्या है बारह, तो यहां पे लिखने का दो ही तरीका तो हो सकता है, या तो आप साठ बटे बारह लिखोगे या तो फिर बारह बटे साठ लिखोगे। लिखने का दो ही तरीका है। अगर हम साठ बटे बारह लिख रहे हैं, बारह क्या है, पेन की संख्या, तो ये पेन की संख्या से भाग दोगे ना तो आपको एक पेन का मूल्य जो है मिलने वाला है। अब यहां पर बारह से साठ को भाग दीजिए, बारह पंचे साठ, यानी कि एक पेन का मूल्य कितना हो गया, पांच रुपए हो गया। अब आपको कितने पेन का चाहिए उतने पेन के लिए आप निकाल सकते हैं। एक पेन का मिल गया पांच रुपया, तो पांच पेन का इस पांच का इस पांच से गुणा कर दो, पांच गुणित पांच यानी कि पच्चीस रुपए। अगर आपको दस पेन का चाहिए कोई दिक्कत नहीं, ये दस का गुणा ये एक पेन के मूल्य में गुणा कर दो, दस पंचे कितना हो गया पचास। आपको जो है दो सौ पेन का चाहिए, कोई दिक्कत नहीं, दो सौ का गुणा इस एक पेन के मूल्य के साथ गुणा कर दो, तो ये जीरो जीरो और पांच दूनी दस। इस प्रकार से अगर आपको एक पेन का पता चल गया ना तो जितने पेन का चाहिए उतने का आप गुणा करते जाइए। ये हो गया आपका पहला तरीका। दूसरा, रुपए की बात करें तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, यहां पर जो है जैसे मैं बोला था कि साठ बटे बारह या फिर बारह बटे साठ, तो यहां पर वही करना पड़ेगा हमको। हमको कितने का पता है, बारह पेन का मूल्य साठ रुपया है, ये हमको पता है। तो अगर आपको बीस रुपये में कितना पेन मिलेगा पता करना है तो एक रुपया में कितना मिलेगा पेन ये आपको पहले पता करना पड़ेगा। तो उसके लिए क्या करेंगे, यहां पर हम लिख देंगे एक रुपए में पेन मिलेगा बराबर, यहां क्या हो जाएगा, यहां हो जाएगा बारह बटे साठ। आपको बोला गया था या तो साठ बटे बारह या तो बारह बटे साठ। अब हमको देखना है साठ बटे बारह लिखे, बारह क्या है, पेन की संख्या, पेन की संख्या से भाग दे रहे हो तो एक पेन का मिलेगा। यहां पर क्या लिखे, बारह बटे साठ, साठ क्या चीज है, यहां पर रुपए है, यानी कि एक रुपए में कितना पेन मिलेगा वो आपको मिलने वाला है। अब यहां कंफ्यूजन क्या होता है कि एक रुपए में कितना पेन मिलेगा, हम निकाल दिए बारह बटे साठ। अब भाग दोगे बारह एकम बारह और बारह पंचे साठ, यहां आ जाता है एक बटे पांच रुपए। यही कंफ्यूजन शुरू हो जाता है कि भाई एक बटे पांच रुपए का क्या मतलब। एक बटे पांच रुपये का मतलब ये है, एक रुपये को पांच भाग कर दोगे तो उसका एक भाग यानी कि कितना, बीस पैसा बोल सकते हैं, है ना।
तो यहां पर बीस पैसा बोलता हूं, सॉरी यहां गड़बड़ हो गया, एक बटे पांच रुपए नहीं है, एक बटे पांच पेन है। क्या है? एक बटे पांच पेन, मतलब एक बटे पांच पेन। अब एक पेन को पांच टुकड़ा करके एक टुकड़ा तो नहीं लिया जा सकता। अब यहां पर आप देखिए, अब यहां पर आपको अगर बीस रुपए में कितना पेन मिलेगा चाहिए, तो हम एक रुपया में कितना मिलेगा ये ज्ञात कर चुके हैं, एक बटे पांच। तो बीस रुपया में कितना मिलेगा, एक बटे पांच गुणित बीस कर दो, तो पांच एकम पांच चौ, कितना पेन मिल जाएगा भाई, चार पेन। अगर इसी को आप कर दो तीस रुपए, तो एक बटे पांच गुणित तीस बराबर कितना, पांच एकम पांच छह का कितना हो गया, छह पेन। अगर आप इसी को कर देते हो एक सौ बीस रुपए, तो क्या हो जाएगा, एक बटे पांच गुणित एक सौ बीस, पांच एकम पांच दूनी दस और दो बचा शून्य और पांच चौक बीस, कितना हो गया, चौबीस पेन। तो सीधा सीधा आपको यहीं पर जो है ध्यान देना है कि दो चीज दिया गया है, एक तो दिया है आपको पेन और एक तो दिया गया है रुपए। एक पेन का मूल्य चाहिए तो पेन की संख्या यानी कि बारह से इसको भाग देंगे साठ को, तो एक पेन का मूल्य हो जाता है साठ बटे बारह। और अगर आपको एक रुपया में कितना पेन मिलेगा ये पता करना है तो ये रुपए यानी कि साठ से बारह को पहले भाग दे दो, तो एक रुपए में कितना पेन मिलेगा वो मिल जाएगा। और एक का मिलने के बाद, जैसे ये एक का मिल गया, बीस का चाहिए तो बीस से गुणा कर दो इसके साथ, तीस का चाहिए तो तीस का गुणा कर दो इसके साथ, एक सौ बीस का चाहिए तो एक सौ बीस का गुणा कर देंगे इसके साथ। यानी कि आपको एक एक विधि बोला गया है तो सबसे पहले एक का पता करेंगे, फिर जितने का चाहिए उसके लिए जो है हम गुणा करके प्राप्त कर सकते हैं। अब यहां पर जो है जो प्रश्न लिखा गया है उस पे हम ध्यान देते हैं। प्रश्न में क्या दिया गया है, तीन कापियों की कीमत सोलह दशमलव पांच शून्य रुपए है, ठीक। तो सात कापियों की कीमत जो है हमको क्या करना है, ज्ञात करना है। अब यहां कैसे करेंगे, यहां पर कापियों की संख्या तीन, कीमत है सोलह दशमलव पांच शून्य रुपए। कितने का चाहिए, सात कापियों का चाहिए। तो लिखते कैसे हैं, यहां पर लिखना पड़ेगा चूंकि तीन कापियों की कीमत बराबर सोलह दशमलव पाँच शून्य रुपए। तो एक कापी, अब यहाँ डैश भी कर सकते हैं लेकिन मैं पूरा लिख दे रहा हूँ, एक कापी की कीमत, चूंकि एक कापी की कीमत चाहिए तो कापियों की संख्या जो तीन है उससे इसको भाग दे देंगे। सोल सोलह दशमलव पाँच शून्य बटे क्या आ जाएगा तीन। अब यहाँ यहीं पे पूरा भाग देने की आवश्यकता नहीं है, कितने कापी का चाहिए, सात कापी का, तो यहाँ लिख देंगे इसलिए सात कापी की कीमत बराबर सोलह दशमलव पाँच शून्य बटे तीन गुणित करके यहाँ क्या कर देंगे सात बटे एक। अब यहाँ पर तो कैलकुलेशन बड़ा तगड़ा दिख रहा है भाई, तो क्या करें, दशमलव के बाद दो अंक हैं तो यहाँ पे आप दो जीरो लगा देंगे, दो जीरो लगा देंगे तो ये दशमलव हट जाएगा। कितना हो गया एक हजार छह सौ पचास बटे तीन गुणित हो गया सात बटे सौ। अब यहाँ पर देखिए कटा दीजिए, तीन एकम तीन, ये हो जाएगा तीन पंचे पंद्रह, एक बचा ये भी पंद्रह, तो तीन पंचे पंद्रह और तीन शून्य शून्य। अब यहाँ पे ये एक जीरो एक जीरो कटा दीजिए, कितना आ गया पचपन गुणित सात और बटे कितना है दस, और भी कटेगा लेकिन नहीं कटाऊंगा, इसमें भाग देना आसान होने वाला है। सात पंचे पैंतीस का पाँच हासिल तीन, फिर सात पंचे पैंतीस और तीन अड़तीस और बटे में है दस। इस दस से इसको भाग दोगे तो दशमलव जो यहाँ है यहाँ आ जाएगा, ये हो जाएगा अड़तीस दशमलव पाँच। तो सात कापी की कीमत कितना हो जाएगा अड़तीस दशमलव पाँच। तो दशमलव के बाद एक ही अंक है तो दो अंक हम लोग लिखते हैं, तो यहाँ लिख सकते हैं सात कापी की कीमत बराबर अड़तीस दशमलव पाँच शून्य रुपए होगा और ये आपका आंसर हो जाएगा। यहाँ पर दशमलव के बाद दो अंक नहीं दिया गया है, एक ही अंक दिया गया है, लेकिन फिर भी वहां पर दो अंक तक दशमलव होता है, इसलिए हम दो अंक तक लिखेंगे। यहाँ पे अड़तीस दशमलव पाँच शून्य, मैं आंसर को इधर लिखता हूँ, उसमें कट जा रहा है शायद तक, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ सात कापी की कीमत बराबर अड़तीस दशमलव पाँच शून्य रुपये। यहाँ भी मैं इसको लिख देता हूँ अड़तीस दशमलव पाँच शून्य रुपये।
तो इस प्रकार से जो है आसानी से हल कर सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, एक कार तीन घंटों में, यहाँ पर समय दिया गया है तीन घंटों में एक सौ पैंसठ किलोमीटर की दूरी चलती है। तो वह कार, पहला पूछा गया है कि 440 किलोमीटर की दूरी कितने समय में तय करेगी और दूसरा छह सही एक बटे दो घंटों में यानी कि साढ़े छह घंटे में कितनी दूरी तय करेगी। ठीक, अब यहाँ पर दो चीज दिया गया है, एक तो दिया है गया तीन घंटों में और दूसरा दिया गया है एक सौ पैंसठ किलोमीटर। तो हमको यहाँ पर 440 किलोमीटर की दूरी कितने समय में तय करेगी यह हमको पता करना है। तो सबसे पहले 440 किलोमीटर की दूरी के लिए निकालने के पहले एक किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लेती है यह हमको पता करना पड़ेगा। लिखेंगे कैसे, यहां पर लिखेंगे चूंकि चार सौ, सॉरी ऊपर क्या दिया है, चूंकि एक सौ पैंसठ किलोमीटर की दूरी तय करती है बराबर तीन घंटे। ठीक है, इसी को आपको ध्यान देना है। 440 किलोमीटर की दूरी के लिए निकालना है तो पहले एक किलोमीटर के लिए निकालो। तो हम यहां किलोमीटर तरफ से शुरू करेंगे, क्योंकि एक सौ पैंसठ किलोमीटर की दूरी तय करती है तीन घंटे में, तो एक किलोमीटर डैश कर देंगे बराबर आ जाएगा तीन बटे एक सौ पैंसठ। इसलिए कितने का चाहिए, 440 किलोमीटर, तीन बटे एक सौ पैंसठ गुणी चार सौ चालीस बटे एक। अब यहां पर इसको हल कर दीजिए, कितना आएगा देख लेते हैं। पांच से भाग जाने वाला है दोनों, पांच अट्ठे चालीस, चार बच गया फिर चालीस, पांच अट्ठे चालीस, ये हो जाएगा पांच तिया पंद्रह, एक बचा ये भी पंद्रह बनेगा, पांच तिया पंद्रह। अब देखने से तो लग रहा है ग्यारह से जाएगा, ग्यारह तिया तैंतीस, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, कितना आ गया भाई आठ। अब ये आठ क्या है, इधर घंटे दिया गया था तो यहाँ पर भी घंटे आ जाएगा, यानी कि 440 किलोमीटर की दूरी कितने समय में तय करेगी, आठ घंटे में। तो आंसर हो जाएगा अतः 440 किलोमीटर की दूरी आठ घंटे में तय करेगी। यह आपका आंसर होगा। ठीक है, अब इसी में जो दूसरा दिया गया है, तो ये जो छह सही एक बटे दो घंटे जो लिखा है उसको हम पहले चेंज कर देंगे। छह सही एक बटे दो घंटे बराबर क्या लिख सकते हैं, छह दूनी बारह और एक तेरह बटे दो घंटे। ये जो है आपका मिश्र भिन्न में है, उसको हम विषम भिन्न में जो है परिवर्तित कर दिया। अब यहाँ क्या करेंगे, दिया तो वही दो चीज है, तीन घंटे एक सौ पैंसठ किलोमीटर, लेकिन हमको साढ़े छह घंटे का निकालना है, तो पहले हमको घंटे को लिखना पड़ेगा। लिखेंगे चूंकि तीन घंटे में दूरी तय करती है बराबर एक सौ पैंसठ किलोमीटर, तो एक घंटे में दूरी तय करेगी एक सौ पैंसठ बटे तीन। अब ध्यान देंगे, एक किलोमीटर के लिए हमको चाहिए था तो एक सौ पैंसठ किलोमीटर से हमने भाग दिया। अब यहाँ एक घंटे के के लिए चाहिए तो तीन घंटे से यहाँ पे हमने भाग दिया। अब इसलिए कितना का चाहिए, तेरह बटे दो घंटे का चाहिए, इसलिए तेरह बटे दो घंटे में दूरी कितना तय करेगी, एक सौ पैंसठ बटे तीन गुणित हो जाएगा तेरह बटे दो। अब यहाँ पर देखिए ये तीन और ये तेरह नहीं कटने वाला, दो तेरह नहीं कटने वाला, छः पाँच ग्यारह और एक बारह, ये जो है तीन से कटेगा, कटा दीजिए, तीन एकम तीन, तीन पंचे पंद्रह, एक बचा तीन पंचे पंद्रह, लेकिन इसके बाद और कटने वाला नहीं है। तो तेरह गुणित पचपन बटे दो, अब इसको जो है गुणा भाग करना पड़ेगा। मैं इधर को मिटा देता हूं। तो तेरह गुणित पचपन ये हो जाएगा आपका पाँच तिया पंद्रह पाँच हासिल एक, पाँच एकम पाँच और एक छः, पैंसठ, ये भी पाँच छः पाँच ग्यारह का एक, इसमें जोड़ देंगे सात सौ पंद्रह, और सात सौ पंद्रह को दो से भाग देना है, दो से भाग दीजिए, दो तिया छः, एक बचा एक उतार दो, दो पंचे दस, एक बचा पाँच को उतार दो, दो सत्ते चौदह, एक बचा दशमलव लगा के शून्य बढ़ाओ, दो पंचे दस, कितना हो गया तीन सौ संतावन दशमलव पाँच। तो यहाँ पे हो जाएगा तीन सौ संतावन दशमलव पाँच किलोमीटर, यानी कि तेरह बटे दो घंटे में जो है कितना लिख देंगे यहाँ, अतः तेरह बटे दो घंटा यानी कि साढ़े छः घंटे में तीन सौ संतावन दशमलव पाँच किलोमीटर दूरी तय करेगी। तो इस प्रकार से जो है दो क्वेश्चन हमने हल करके देखा। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। यदि आपको जो है समझ में आया है तो वीडियो को जो है लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, दूसरों के साथ शेयर कीजिए और इसी से संबंधित अभ्यास के लिए हम और प्रश्न लेके आने वाले हैं ताकि एक एक विधि को समझने में और कोई भी आपका समस्या न रहे, अच्छे से आप समझ सकें। तो आज के वीडियो में जो है इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।